समस्तीपुर में रात को बिजली कटती है और इस बिजली कटने का प्रकोप उन बिजली कर्मियों पर ऐसा होता है कि एक बिजली कर्मी को किडनैप किया जाता है और रात भर उसको अंधेरे कमरे में बंद करके रखा जाता है। समस्तीपुर शहर और इस शहर में चांदवारी लगुनिया का एक वहाँ पे पावर हाउस है और उस पावर हाउस में काम करने वाले हैं राजेश कुमार दास। इस पावर हाउस में वो स्विच बोर्ड ऑपरेटर का काम करते हैं और जब आधी रात को लगभग 11 बजे के आसपास जब बिजली कटती है और कुछ लोग 20 से 25 की संख्या में इस पावर हाउस पे आते हैं और इसके बाद बिजली क्यों कटी इसके लिए हंगामा करते हैं, वहाँ पे शोर शराबा तोड़ फोड़ करने वाली स्थिति में आते हैं और राजेश कुमार उनका विरोध करते हैं और इसके बाद पता चलता है कि राजेश कुमार वहाँ से गायब है। सुबह जब राजेश कुमार को छोड़ा जाता है और वो लौट कर आते हैं, पावर हाउस में आते हैं, तब पता चलता है कि उनको रात भर इन लोगों ने किडनैप करके रखा हुआ था। इनको यहाँ से आंखों पे काली पट्टी बांधकर वो लोग उठा ले गए थे और रात भर एक कमरे में बंद करके रखा हुआ था। और इसका नतीजा हुआ कि जो बिजली कर्मी थे, जो पावर हाउस में काम करने वाले दूसरे कर्मचारी थे, उन्होंने आसपास के और दो तीन फीडरों के उन्होंने बिजली काट दी और रात भर कम से कम दस हजार से ज़्यादा की आबादी अंधेरे में रही है। अब ये पूरा मामला क्या है, जो किडनैप किए गए कर्मी हैं उनका क्या कहना है और पुलिस और अधिकारी इस मामले में क्या कुछ कह रहे हैं, पूरी जानकारी विस्तार से आपको वीडियो में आगे बताएंगे। पर उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। समस्तीपुर शहर में एक चांदवारी लगुनिया नाम का पावर हाउस है, वो चांदवारी लगुनिया इलाका है और इसी इलाके में ये पावर हाउस है। अब चांदवारी स्थित जो पावर हाउस है इसमें तीन अलग अलग फीडर है। दो फीडरों का जो कनेक्शन है वो अर्बन एरिया में आता है, यानी जो जो समस्तीपुर का शहरी इलाका है उनमें दो फीडरों का कनेक्शन दिया जाता है और एक फीडर ऐसा है जो समस्तीपुर शहर से सटे हुए जो ग्रामीण इलाके हैं वहाँ पे ये चला जाता है और वहाँ से पूरा कनेक्शन रहता है। और इसी ग्रामीण इलाके की तरफ जिस फीडर का कनेक्शन है उसी फीडर में अचानक से खराबी आती है, ऐसा बिजली कर्मियों का कहना है। बताया जा रहा है जो एसडीओ है उनको भी यही कहना है कि ये ग्यारह बजे के आसपास बिजली का जो फीडर है वहाँ पे कुछ समस्या आती है। केवल एक फीडर में समस्या थी, इसके चलते बाकी दो फीडर चालू थे और जो अर्बन एरिया का जो कनेक्शन था वो चालू था, लेकिन जिस ग्रामीण एरिया वाले जिस फीडर में समस्या थी उसकी बिजली को काट दिया गया। अब उसके बाद जब बिजली कटती है कुछ देर बाद 20 से 25 की संख्या में वहीं इसी ग्रामीण एरिया से लोग पहुंचते हैं और आकर पावर हाउस में जो फीडर है वहां पे हंगामा करना शुरू करते हैं, तोड़फोड़ वाली स्थिति उत्पन्न होती है, ऐसा बिजली कर्मियों का कहना है। और वहां पे मौजूद होते हैं जो स्विच बोर्ड ऑपरेटर है राजेश कुमार दास। अब स्विच बोर्ड ऑपरेटर का काम यही है कि किधर बिजली काटना है, किधर ट्रांसफर करना है, किसको रोकना है, और ये वहाँ पे मौके पे उपस्थित मिलते हैं। अब वो लोग वहाँ पे हंगामा करने का काम शुरू करते हैं, ये उनको रोकने का कोशिश करते हैं और इसके बाद पता चलता है कि इनको पकड़कर पावर हाउस से थोड़ा अलग लेकर जाया जाता है। वहाँ पर एक स्कूल है और उस सरकारी स्कूल के पास ले जाकर जब ये पहुँचते, ये बातचीत करने की कोशिश करते हैं, तब तक पता चलता है कि लोगों ने पकड़कर इनकी आंखों पर एक काली पट्टी बांध दी और इसके बाद से राजेश कुमार दास को कुछ पता नहीं चलता है। सुबह जब उनको फिर वापस उसी स्कूल पे ले जाकर छोड़ा जाता है और तब वो वापस पावर हाउस आते हैं, तब वो कहानी सुनाते हैं कि इन्होंने रात भर हमको काली पट्टी बांध कर किडनैप करके ये ले गए, एक अंधेरे कमरे में बंद किया और बोला कि हम लोग जब अंधेरे में रह रहे हैं तो तुमको भी अंधेरे में रहना पड़ेगा। अब इधर उनको किडनैप करके ले जाकर बंद कर दिया गया कमरे में। इधर जब लोगों ने उनको खोजना शुरू किया, जो राजेश कुमार दास के अपने साथ वाले कर्मी थे, बिजली कर्मी थे, उनको पता चला कि हमारा एक साथी किडनैप हो गया है। तो गुस्साए जो कर्मी थे, बिजली कर्मी थे, उन्होंने बाकी जो दो फीडर थे, एक तो पहले से खराब हुआ पड़ा था और बाकी जो दो फीडर थे उस पावर हाउस में, यानी तीनों फीडर की लाइन काट दी और जिससे दस हजार की आबादी पूरे रात भर अंधेरे में रही है। कितना भी कोशिश हुआ उन्होंने चालू नहीं किया बिजली का। अब सुबह जब जो कर्मचारी राजेश हैं वो लौट कर आते हैं, तब इसके बाद बिजली की सप्लाई शुरू की गई है। इसके बाद जो घटना की सूचना थी, जो नगर थाना, समस्तीपुर नगर थाना की पुलिस है, उनको दी गई। वो लोग वहां पर पहुंचे और उन्होंने जांच की है, लेकिन कुछ स्पष्ट अभी भी पता नहीं चल पा रहा है। जो वहाँ के प्रभारी एसडीओ हैं, वहाँ उनके तक खबर पहुंची, बड़े-बड़े अधिकारी वहाँ पर पहुंचते हैं और वो भी बता रहे हैं कि रविवार की रात का ये सारा मामला है और उनका कहना है कि बिजली ऐसे नहीं काटी गई थी, जबकि गाँव वाले थे, उनका ये आरोप था कि जब दो फीडर में बिजली चालू है तो तीसरे को क्यों काटा गया है, जानबूझ के यहाँ से बिजली काट कर और जो शहरी इलाके हैं वहाँ पे सप्लाई दी जा रही है। लेकिन प्रभारी एसडीओ का कहना है कि बिजली का जो फीडर था जो ग्रामीण एरिया में जाता है उसमें खराबी आ गई थी, इसके चलते बिजली काटी गई थी और मामले की जांच पुलिस कर रही है। उनका कहना है कि कानूनी कार्रवाई की जाएगी। लेकिन जो जिस एरिया में बिजली कटा था, वार्ड नंबर सैंतीस के जो आयुक्त हैं कमलेश कमल, उनका कहना है कि हमारी कोई गलती नहीं है। ये जो ग्रामीण एरिया है मगरदही, इसमें हमेशा ये प्रॉब्लम आता है और जो कर्मचारी बता रहा है उसको अपहरण किया गया था, उसका अपहरण हम लोगों ने नहीं किया था या कोई भी इलाके ने नहीं किया था, ये जानबूझकर कहीं चला गया था और उसके बाद आकर ये बहाना बना रहा है। बहरहाल अभी पुलिस जांच कर रही है, अब जांच में ही पता चल पाएगा कि असल में मामला क्या है, क्या वो कर्मचारी जो है राजेश कुमार दास वो सही में किडनैप हुआ था या वो ऐसे ही बहाना बना रहा है, इसके पीछे का कारण क्या है, सब कुछ जांच में स्पष्ट हो पाएगा। अगर इस मामले से जुड़ा और भी कोई अपडेट आएगा तो हम उसे आप तक पहुंचाएंगे। बाकी आप लोग इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Janta Junction देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।